Hello students, myself Najeeba Ibrahim and welcome back to my channel e-learning accounts and maths. Students, आज हम Question -4 सॉल्व करेंगे। Prepare accounting equation from the following. Accounting equation हमें प्रिपेयर करना है। Point first, Kunal started business with cash 2,50,000। Kunal ने 2,50,000 से बिजनेस स्टार्ट किया। He purchase furniture for cash, उसने फर्नीचर परचेज किया 35,000 में। He paid commission, commission pay किया उसने 2,000। He purchase goods on credit, उसने क्रेडिट पे गुड्स परचेज किया, 40,000 का गुड्स क्रेडिट पे परचेज किया। He sold goods costing 20,000 for cash 26,000, उसने 26,000 में गुड्स सेल किया है। ये कॉस्टिंग 20,000 का मतलब, मतलब 20,000 के गुड्स को उसने 26,000 में बेचा है। ओके, मतलब 6,000 का इस पे प्रॉफिट हुआ है कुणाल को। समझ में आ रहा है? गुड्स का कॉस्ट अमाउंट कितना था? 20,000। ओके, 20,000 वाली गुड्स को कंपनी ने, मतलब कुणाल ने 26,000 में सेल किया है। काफी इजी क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुणाल ने 2,50,000 से बिजनेस स्टार्ट किया है, तो ये 2,50,000 capital कहलाएगा ना। यहाँ लिखेंगे point A, Kunal started business with cash. यहां लिखेंगे asset में कैश एंड capital में capital. 2,50,000 and 2,50,000। First point हो गया हमारा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, he purchased furniture for cash. Furniture purchase किया उसने 35,000 में एंड बदले में उसने कैश पेमेंट किया। ओके, तो सबसे पहले asset में हम यहाँ लिखेंगे furniture. Point B, purchased furniture for cash. 35,000 का फर्नीचर परचेज किया ना, तो फर्नीचर का वैल्यू 35,000 से इंक्रीज हो जाएगा एंड कैश का वैल्यू 35,000 से डिक्रीज हो जाएगा। कंपनी ने कैश पेमेंट किया है तो कंपनी से 35,000 कैश डिक्रीज हो जाएगा। इसे टोटल करिए, यहां बीच में प्लस लिख लीजिए। ओके, 2,50,000 माइनस 35,000 कितना हो जाएगा ये 2,15,000 प्लस 35,000 फर्नीचर प्लस 2,50,000 capital. यहां तक का समझ में आया स्टूडेंट्स? उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखिए, ही पेड कमीशन 2,000। स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा, कमीशन ना तो asset होता है, ना ही liability होता है, ना ही capital होता है। ओके, अगर कंपनी ने कमीशन पे किया है तो वो एक्सपेंस कहलाएगा एंड अगर कंपनी ने कमीशन रिसीव किया है तो वो इनकम कहलाएगा। ओके, तो यहाँ पे कुणाल ने कमीशन पे किया है। ओके, तो इसकी एंट्री देखिए, मैंने आपको बताया ना एक्सपेंसेस को हम कैश में से भी माइनस करते हैं, capital में से भी माइनस करते हैं। उसने 2000 कैश पेमेंट किया है ना एज अ कमीशन, तो कैश का वैल्यू 2000 से डिक्रीज हो जाएगा एंड capital का भी वैल्यू 2000 से डिक्रीज हो जाएगा। यहां लिखेंगे पॉइंट सी पेड कमीशन 2000, यहां माइनस करेंगे 2000, हो गया। उसके बाद टोटल कर लीजिए, 2,15,000 माइनस 2,000 ये हो जाएगा 2,13,000 प्लस 35,000 का फर्नीचर प्लस 2,50,000 माइनस 2,000 ये हो जाएगा 2,48,000। यहां तक का समझ में आया। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखिए, point D, he purchase goods on credit. उसने क्रेडिट पे गुड्स परचेज किया है। कितने का गुड्स परचेज किया है? 40,000 का। ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट्स, कंपनी ने क्रेडिट पे परचेज किया है तो कैश का वैल्यू डिक्रीज नहीं होगा। इसकी एंट्री हम liability में करेंगे। कंपनी अगर क्रेडिट पे गुड्स परचेज करती है तो जिनसे भी कंपनी ने परचेज किया है वो कंपनी के क्रेडिटर्स कहलाएंगे। ओके, एंड क्रेडिटर्स liability होती है कंपनी की, तो सबसे पहले liability में हम क्रेडिटर्स लिखेंगे।
Okay, and asset में स्टॉक लिखेंगे, गुड्स asset होता है ना, तो यहाँ लिखेंगे plus stock. Point D, purchase goods on credit. 40,000 का गुड्स परचेज किया गया तो यहाँ हो जाएगा प्लस 40,000, क्रेडिट पे परचेज किया गया तो यहाँ हो जाएगा is equal to 40,000। Okay, 2,13,000 cash plus 35,000 का फर्नीचर प्लस 40,000 का stock is equal to 40,000 creditors plus 2,48,000 capital. यहां तक का समझ में आया स्टूडेंट्स? नेक्स्ट पॉइंट देखिए students, last point, he sold goods costing 20,000 for cash. Company ने 20,000 के गुड्स को 26,000 में सेल किया। तो मैंने आपको लास्ट क्वेश्चंस में भी बताया है, हमेशा हम सेल्स के केस में स्टॉक में से कॉस्ट अमाउंट को माइनस करते हैं। ओके, इस 26,000 को हम माइनस नहीं करेंगे क्योंकि इसमें प्रॉफिट अमाउंट भी इंक्लूड है। गुड्स को बेचने में प्रॉफिट हुआ है तो कितना प्रॉफिट हुआ है इसको हम capital में ऐड करते हैं। ओके, कितने का गुड्स डिक्रीज हुआ है कंपनी से उसको हम स्टॉक में से माइनस करेंगे। टोटल 40,000 का स्टॉक है ना कंपनी में, 40,000 में से 20,000 के स्टॉक को कंपनी ने सेल कर दिया है, तो स्टॉक में से 20,000 से वैल्यू डिक्रीज हो जाएगा। यहां लिखेंगे सोल्ड गुड्स फॉर कैश। ध्यान से देखिएगा ये वाला पॉइंट स्टूडेंट। सबसे पहले 20,000 से स्टॉक का वैल्यू डिक्रीज हो जाएगा, ओके, एंड उसके बाद कंपनी ने ये बेचा है तो बदले में कंपनी ने कैश रिसीव किया है। कंपनी ने टोटल कितना कैश रिसीव किया? टोटल कंपनी ने 26,000 कैश रिसीव किया, तो कैश का वैल्यू 26,000 से इंक्रीज हो जाएगा ना, बढ़ जाएगा 26,000 से कैश का वैल्यू, तो यहाँ प्लस 26,000। कंपनी में टोटल 26,000 कैश आया है ना, ओके, कैश में हमेशा हम cost amount and profit amount दोनों को ऐड करके यहाँ पे हम प्लस करते हैं। एंड इस पे कितने का प्रॉफिट हुआ है? 26,000 माइनस ट्वेंटी, 20,000, 6,000 का प्रॉफिट हुआ है ना गुड्स को बेचने में, तो वो प्रॉफिट कंपनी के लिए इनकम है, इनकम्स को हम capital में भी ऐड करते हैं, तो यहाँ लिखेंगे 6,000।
हो गया। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा ये वाला पॉइंट। टोटल करेंगे two lakh thirteen thousand plus twenty six thousand, ये हो जाएगा two lakh thirty nine thousand plus thirty five thousand का furniture plus forty thousand minus twenty thousand, ये हो जाएगा twenty thousand is equal to forty thousand plus two lakh forty eight thousand plus six thousand, ये हो जाएगा टू लाख फिफ्टी फोर थाउजेंड। हो गया स्टूडेंट्स। आंसर चेक करेंगे। Cash two lakh thirty nine thousand, furniture thirty five thousand, stock twenty thousand, creditors forty thousand and capital two lakh fifty four thousand. Answer हमारा भी सेम आया। हमने Question -4 कंप्लीट कर लिया। आई होप आप लोग को सारे पॉइंट समझ में आए होंगे। काफी इजी क्वेश्चन था स्टूडेंट्स। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट क्वेश्चंस करेंगे। So if you like my video then please like, share, comment and do subscribe my channel. Thanks for watching.